जय हिंद प्यारे बच्चों, इस समय हम जो आपको बता रहे हैं वो कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में बता रहे हैं। हमने इसके पहले आपको तीन वीडियो बना करके दिया है कॉम्प्लेक्स नंबर को लेकर के। अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे, आपको देखने को मिल जाएगा। हर एक वीडियो का कनेक्शन एक दूसरे से है। और आज का जो हम बात करेंगे उसका नाम है Cube Root of Unity। हम यहाँ पे जो भी बातें कर रहे हैं वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बातें कर रहे हैं। मैं क्यों इस बात को मैं कह रहा हूँ, क्योंकि यह जो टॉपिक है कॉम्प्लेक्स नंबर वह आपके इलेवेंथ के सिलेबस में भी है। लेकिन जब हम NDA का एग्ज़ाम देते हैं, जब हम कंपटीशन का एग्ज़ाम देते हैं, तो हमें इसी चीज़ को शॉर्टकट ढंग से पढ़ना होता है, शॉर्ट ट्रिक का हमें मैक्सिमम यूज़ करना होता है। तो आज के वीडियो में हम Cube Root of Unity को लेकर के हम शॉर्ट ट्रिक्स की बात करेंगे, शॉर्टकट का हम यूज़ करेंगे, जितना भी बेहतर तरीके से हो सकता है हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत तक चैनल बने रहिएगा, तभी आपको पूरा खेल समझ में आएगा Cube Root of Unity का। ठीक है बेटा, तुम शुरू करते हैं बगैर कोई समय गंवाए हुए। यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे हम बेटा देखेंगे आज का जो हमारा सिलेबस है बेटा ये वो है Cube Root of Unity को लेकर के। Cube Root of Unity, ठीक है, यहां तक ये कहा गया है। देखेंगे यहां पे Cube Root of Unity का मतलब होता है एक का क्यूब रूट, ये तो हुआ ऐसे वन, तो यहां पे हो जाएगा ये, अगर आप क्यूबिंग करेंगे तो x cube is equal to one हो जाएगा, तो x cube minus one is equal to zero हो जाएगा ये, ठीक है। इसके बाद फिर ये हो जाएगा x माइनस वन और x square plus one plus x is equal to zero हो जाएगा। ठीक है बेटा, अब ये क्या दे देगा, x is equal to one दे देगा। इसके बाद यहां पे कहा गया है x square plus one plus x is equal to zero के, अगर हम इसको कंपेयर करें, अगर हम इसको कंपेयर करें किससे, क्वाड्रेटिक से, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। अगर हम इसको x square plus b x plus c से अगर हम कंपेयर करें, ठीक है, तो ये क्या दे देगा, A x square plus b x plus c is equal to zero, हमने इससे कंपेयर कर लिया, दिखाई दे रहा है ना, हाँ ठीक है, कंपेयर कर लिया बेटा। तो यहाँ पे ए की वैल्यू वन देगा, बी की वैल्यू वन देगा, ठीक है, और सी की वैल्यू क्या देगा, ये भी वन देगा ये। देखो अभी मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं, मैं अभी मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूं अभी आपको ज्यादा समझ में आएगा बाद में, ठीक है। यहां पे आप देखेंगे x square plus one plus x is equal to zero के हो जाएगा ये, हमने इसको कंपेयर कर लिया क्वाड्रेटिक से, x square plus b x plus c is equal to zero है। यहाँ पे हमने कंपेयर किया, ए इज इक्वल टू वन देगा, बी इज इक्वल टू वन देगा और सी इज इक्वल टू क्या दे देगा, वन दे देगा ये। अब आप जानते हैं श्रीधराचार्य रूल के बारे में, जो श्रीधराचार्य का रूल होता है यहाँ पे बाई श्रीधराचार्य, वो होता है बेटा x इज इक्वल टू होता है minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, ये होता है श्रीधराचार्य का रूल, ठीक है। Minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, ये जो है श्रीधराचार्य का रूल होता है। अब आप क्या करेंगे यहाँ पे देखेंगे, देखेंगे बेटा यहाँ पे आ, मैं इधर लिख दूं ज़्यादा सही रहेगा। ये सब कहानी आपको जानने की जरूरत नहीं है, मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं <clears throat> आप अभी ध्यान से देखेंगे। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे, अगर आप इसको बेटा यहाँ पे सॉल्व करेंगे, x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ये minus b plus minus root b square minus four a c upon two a minus one plus minus root minus three by two हो जाएगा ये। इसको लिख सकते हैं minus one plus minus root three i by two हो जाएगा ये। यहां तक कोई दिक्कत आपको? देखेंगे अब यहां पे फिर समझिए, cube root of unity x is equal to क्या हो जाएगा, वन का हमने क्यूब रूट निकाल लिया यहाँ पे, x cube is equal to one हो जाएगा, तो x cube minus one is equal to zero हो जाएगा ये। अब ये क्या होता है, a cube minus b cube का हमने फार्मूला लगा दिया, तो क्या होता है ये एक्स माइनस वन हो जाएगा और x square plus one plus x is equal to zero हो जाएगा ये। A cube minus b cube का फार्मूला क्या होता है, ठीक, a cube minus b cube का जो फार्मूला होता है वो होता है बेटा ये a cube minus b cube, a minus b, a square plus b square plus a b, यही होता है।
ठीक है ना, ए माइनस बी है और फिर क्या है, A square plus B square plus A B यहाँ पे दिया गया है। तो हमने वही लगाया है, एक्स क्यूब माइनस वन का मतलब क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वन हो जाएगा और फिर x square plus one plus x हो जाएगा ये। तो आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, आप कंपेयर करेंगे, ए इज इक्वल टू वन देगा, बी इज इक्वल टू वन देगा, सी इज इक्वल टू वन देगा ये। बाईस श्रीधराचार्य का रूल हमने लगा दिया ये, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा minus b plus minus root b square minus four is upon two, ये श्रीधराचार्य का रूल होता है। आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, बी की value minus one plus minus root one minus four by two, minus one plus minus ये क्या देगा, रूट माइनस थ्री देगा ये, और रूट माइनस थ्री का मतलब हो जाएगा, मैंने आपको बताया है कि रूट माइनस थ्री अगर हम इसकी बात करें यहाँ पे तो बेटा root three into root minus one होता है, तो रूट थ्री इंटू आई हो जाएगा ये। ठीक है, यहाँ तक हमने आपको पहले वाली क्लास में बताया है, तो वही मैंने किया है, minus one plus minus root three i by two. अब असली जो खेला है वो यहाँ से आ रहा है, बाकी और तो कहानी थी। जैसे अगर आप बात करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप बात करेंगे ये, ये दो पार्ट दे देगा, दिखाई दे रहा है ना, हाँ, जो पार्ट देगा बेटा ओमेगा देगा ये minus one plus root three i by two, plus वाला ये दे देगा, और ओमेगा स्क्वायर की बात करें minus one minus root three i by two, ये ओमेगा स्क्वायर दे देगा। ठीक है, आप समझ गए हैं। तो आपको इसी तरीके से करना है, यहां पे आपको इसी तरीके से करना है। अब इसमें आपके समझने लायक क्या चीज हुई, समझने लायक चीज ये हुई जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। एक आप इसको ध्यान रखना कि जब भी कोई Cube Root of Unity होती है तो उसके तीन फैक्टर होते हैं। जब भी Cube Root of Unity की बात होती है तो उसके बेटा तीन फैक्टर होते हैं। तीन फैक्टर क्या क्या होगा, एक यहाँ पे होगा ये x is equal to one होगा ये, एक यहाँ पे ओमेगा इज इक्वल टू देगा ये minus one plus root three i by two दे देगा ये। ठीक है यहाँ तक बेटा। और फिर यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर की अगर हम बात करें तो minus one minus root three i by two ये दे देगा ये। ठीक है, इतनी सारी चीजें दे देगा ये। ठीक, तो ध्यान रखना जब भी Cube Root of Unity की बात होगी तो इसके तीन रूट्स होंगे, एक वन एक रूट होगा, दूसरा ओमेगा देगा minus one plus root three i by two देगा ये। अगर हम ओमेगा स्क्वायर की बात करें तो minus one minus root three i by two ये चीजें दे देगा। तो इसके तीन रूट्स होते हैं। ठीक है बेटा, आप समझ गए यहाँ तक? ठीक है, समझ गए हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आप इसको तीन चीज याद रखना, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आप इसको याद रखे रहना, हमें इसी चीज का बार बार यूज करना है। ठीक, आइए क्वेश्चन हम लगाते हैं। अब क्वेश्चन हम लगाते हैं, अब देखेंगे।
देखेंगे यहाँ पे अब इसके कुछ इफ और बट भी होते हैं। फिलहाल इसका इसकी कुछ प्रॉपर्टी लिख लीजिए। प्रॉपर्टी क्या होती है, नोट। नोट क्या है बेटा, देखेंगे ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है। जैसे हमने आपको बताया था आई की पावर फोर उसकी वैल्यू वन होती है, उसी तरीके से ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है। और one plus omega plus omega square इसकी वैल्यू क्या होती है बेटा, जीरो होती है। वन प्लस ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर क्या देगा, ये जीरो दे देगा ये। अगर हम ओमेगा की बात करें, ओमेगा स्क्वायर की बात करें तो माइनस वन प्लस ओमेगा दे देगा। अगर हम ओमेगा की बात करें तो minus one plus omega square दे देगा। तो आप इसको ध्यान रखना इतनी सारी चीज़ों को। ओमेगा क्यूब वन देगा और one plus omega plus omega square zero, ठीक। और ये माइनस, अगर ओमेगा स्क्वायर की बात करेंगे तो minus one plus omega square दे देगा ये। ओमेगा की बात करेंगे तो minus one plus omega square इस तरीके से हो जाएगा। ठीक है, आप समझ गए हैं, आप इसको ध्यान रखना। अब आइए इसमें हम कुछ क्वेश्चंस लगा लें, ध्यान रखिएगा। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस हम लगाते हैं, जैसे इसके कुछ क्वेश्चंस देख लिया जाए। देखेंगे बेटा, जैसे अगर आपसे ये कहा जाए कि ओमेगा की पावर 25 की वैल्यू बताइए, तो हमने आपको बताया है कि ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है, और हमने आपको आयोटा के बारे में बताया है कि जब भी आयोटा का सवाल पूछा जाता था तो हम क्या करते थे, फोर से हम डिवाइड करते थे और फिर हम उसके रिमाइंडर वाले पार्ट को देखते थे। यहाँ पे क्या है, हम थ्री से डिवाइड करेंगे और हम उसके रिमाइंडर वाले पार्ट को देखेंगे। हम अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे बेटा ये, तो ओमेगा की पावर थ्री और एट इंटू ओमेगा की पावर वन हो जाएगा ये। भाई हमने थ्री से डिवाइड किया तो थ्री ओमेगा क्यूब की पावर एट हमने कर दिया, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर हो जाएगा और ट्वेंटी फोर और वन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो बेटा ओमेगा क्यूब की वैल्यू क्या होती है, वन की पावर एट इंटू ओमेगा, तो क्या दे देगा, ओमेगा दे देगा ये। तो ध्यान रखना, अब आपके इसमें समझने लायक चीज क्या है, देखो ये तो आप जो पढ़ते हैं ये आप ट्वेल्थ वगैरह में पढ़ते हैं, इस तरीके का जो तरीका होता है। जब हम कंपटीशन का एग्जाम देते हैं तो हमें इसको तेजी से लगाना होता है। कैसे आप इसको तेजी से लगाएंगे, इसको लगाने का तरीका यह है कि जैसे 25 है ये, तो आप क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड कर देंगे। भाई जब ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन आनी है तो फिर उसमें हम क्यों अपना समय वेस्ट करें। सबसे अच्छा तरीका यह है कि जब भी आपसे ओमेगा पे कोई भी पावर पूछा जाए तो आप उसको थ्री से डिवाइड कर दीजिए और जो रिमाइंडर वाला पार्ट है आप ओमेगा के पावर के फॉर्म में लिख दीजिए। क्लियर है? एक बार फिर से आप समझ लीजिए, आप क्या करेंगे, 3 से डिवाइड करेंगे और जो इसका रिमाइंडर वाला पार्ट है, ठीक, उसको आप ओमेगा के पावर के फॉर्म में आप लिख देंगे। बस इतना ही करना है आपको। जैसे यहाँ पे है ओमेगा की पावर 25 है, हमने 3 से डिवाइड किया, रिमाइंडर 1 आ जाएगा। तो हमें केवल इसी से मतलब है, इसका हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जैसे अगर आपसे ये कहा जाए कि ओमेगा की पावर, जैसे कहा जाए 998, अगर आपसे कहा जाए ओमेगा की पावर 998, आप इसकी वैल्यू बताइए। अगर आपसे ये कहा जाए तो कुछ नहीं करना है, आपको 3 से डिवाइड करना है। 3 से डिवाइड करेंगे आप, ठीक, तो क्या बचेगा ये, आप रिमाइंडर कितना बचेगा, देखो यहाँ पे 2 बचेगा ये और 3 नीचे, यहाँ पे रिमाइंडर कितना बचेगा, 2 बचेगा, तो ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा ये। तो ध्यान रखिएगा जब भी आपसे ओमेगा पे कोई भी पावर रहेगा तो आप उसको 3 से डिवाइड करेंगे और सिर्फ और सिर्फ आप उस पर जो पावर्स है उसी की बात करेंगे, बाकी अदर चीजें आप छोड़ देंगे। जैसे एक क्वेश्चन है यहाँ पे, एक क्वेश्चन है बेटा यहाँ पे, देखो क्वेश्चन है यहाँ पे दिया गया है, ठीक, मेरे ख्याल से अभी आप समझ ही गए हैं, जिसमें कोई मतलब नहीं है। आइए एक सवाल और हो जाए। जैसे अगर आपसे ये कहा जाए ओमेगा की पावर 1011 या 2011 कर दें, हम ऐसा कर दें, हम क्या कर देंगे, हम 3 से डिवाइड करिए, 3 से हम डिवाइड करेंगे ये, थ्री थ्री से हम डिवाइड करेंगे ये, ठीक है। अब हम क्या करेंगे देखेंगे, अब हम क्या करेंगे देखेंगे कितना रिमाइंडर आ रहा है। 3 6 जा 18, 2 3 7 जा 21 और 1 बचेगा ये, ठीक है। आप समझ गए ये। तो इसका आंसर क्या दे देगा, ओमेगा दे देगा। तो ध्यान रखना जब भी आपसे ओमेगा का कुछ भी पूछा जाएगा तो कुछ नहीं करना है, आपको 3 से डिवाइड करना है और आप सिर्फ और सिर्फ उसके रिमाइंडर वाले पार्ट को आप क्या कर देंगे, ओमेगा के पावर के फॉर्म में लिख देंगे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। मैं आपको यही बताना चाह रहा हूं। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट सवालों की हम बात करेंगे। ये तो हमने आपको कॉन्सेप्ट बताया है, इसके कुछ हम सवालों की बात करेंगे। जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है, देखेंगे यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है, देखेंगे बेटा यहाँ पे क्वेश्चन जैसे मेरे सामने है, ये पूछा गया सवाल है, आपसे कहा गया है 1 प्लस ओमेगा की पावर क्यूब, वन प्लस ओमेगा की पावर क्यूब है और फिर आपसे कहा गया है minus one plus omega square, one minus one plus omega square की पावर क्यूब है ये। वन प्लस ओमेगा की पावर क्यूब है और minus one plus omega square की क्यूब है। ऑप्शन है बेटा यहाँ पे two minus two zero two omega, two minus two zero और फिर आपसे कहा गया है टू ओमेगा। ये पूछा गया सवाल है, ठीक। तो मैंने आपको बताया है कि जब भी आप ऐसे सवालों को लगाएंगे तो सबसे पहले देखेंगे फार्मूला वगैरह क्या कहीं पे लग सकता है। जैसे वन प्लस ओमेगा है तो बेटा हम इसको क्या लिख सकते हैं, वन प्लस ओमेगा को हम इसको लिख सकते हैं माइनस ओमेगा स्क्वायर की पावर हम क्यूब लिख सकते हैं, और इसको minus one plus omega square क्यों हम ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि अभी हमने आपको बताया है कि one plus omega plus omega square क्या होता है, जीरो होता है। तो वन प्लस ओमेगा क्या देगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर देगा, तो वही हम कर रहे हैं। वन प्लस ओमेगा स्क्वायर क्या देगा बेटा, ये माइनस ओमेगा देगा ये, तो माइनस ओमेगा की पावर क्यूब हो जाएगा ये, ठीक है। यहां तक आप इसको कर लीजिए, माइनस ओमेगा की पावर सिक्स हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस प्लस हो जाएगा, और ओमेगा की पावर ये क्या दे देगा, ये क्यूब दे देगा ये। तो बेटा माइनस वन प्लस वन क्या दे देगा, जीरो, तो हमारा आंसर सी हो जाएगा, सी हो जाएगा ये। आप मेरी बात समझ रहे हैं कैसे लगाना है आपको? आपको इसी तरीके से लगाते हुए चलना है। पहले आप देखेंगे फार्मूला क्या है, क्या कैसे लगाया गया है, फिर आप उस तरीके से लगाएंगे, ठीक है। आ, जैसे एक सवाल और हो जाए यहाँ पे, एक सवाल और है यहाँ पे, हाँ ठीक है, ये समझ गए आप। ये एक सवाल और आइए देख लेते हैं। अगर आप पीवाईक्यू को उठा करके देखेंगे तो ऐसे काफी सवाल पूछे गए हैं। मैं हमेशा अपने हर वीडियो में कहता हूं कि जब भी आप पढ़ाई करें तो आपको हमेशा पीवाईक्यू के हिसाब से पढ़ाई करना चाहिए। हमारी एकेडमी के जो भी टीचर्स हैं यहाँ पे सख्त जो है आदेश है कि आप हमेशा पीवाईक्यू के हिसाब से पढ़ाएं। तो हमारा मूल उद्देश्य ये है कि आप एग्जाम क्वालिफाई करें, इसलिए जितना भी बेहतर हो सकता है हम करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे ये भी पूछा गया है, ये आपके एग्जाम में पूछा गया सवाल है बेटा, ये क्वेश्चन है one minus omega plus omega square, omega square की पावर फाइव दिया गया है, ठीक है बेटा, और फिर आगे दिया गया है one plus omega minus omega square की पावर यहाँ पे फाइव दिया है, ठीक, फाइव दिया है। ऑप्शन क्या है, फोर है, दूसरा ऑप्शन क्या है, एट है, तीसरे ऑप्शन की बात करें यहाँ पे सोलह है और बत्तीस है, सोलह है और बत्तीस आपसे ये कहा गया है, ठीक है, ये कहा गया है one minus omega plus omega square की power five, one plus omega minus omega square की पावर फाइव आपसे ये कहा गया है।
कुछ नहीं करना है आपको। वन प्लस ओमेगा स्क्वायर क्या देगा ये, इन दोनों को ले लो, लगा ले जाओगे ना, इन दोनों को ले लो और इन दोनों को ले लो, तो वन प्लस ओमेगा स्क्वायर क्या देगा बेटा, ये माइनस ओमेगा देगा, तो माइनस ओमेगा माइनस ओमेगा की power five minus omega square minus omega square की पावर फाइव, ठीक है। तो वन प्लस ओमेगा क्या देगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर देगा ये, ठीक। अब आप क्या करेंगे, माइनस टू ओमेगा की पावर फाइव और plus minus two omega square की पावर फाइव, और माइनस टू की पावर फाइव क्या देगा ये, माइनस बत्तीस ओमेगा स्क्वायर देगा ये, और यहाँ पे माइनस बत्तीस और यहाँ पे ओमेगा देगा ये, ठीक है भाई। ओमेगा की पावर फाइव है, आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या देगा, ओमेगा स्क्वायर देगा ये। यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर और फाइव है, अगर आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ओमेगा की पावर टेन हो जाएगा, ओमेगा की पावर टेन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो ओमेगा देगा ये, तो माइनस ओमेगा माइनस बत्तीस कॉमन ले लीजिए तो वन प्लस ओमेगा यहाँ पे बचेगा, वन प्लस ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा ये। ये क्या हो जाएगा बेटा, ओमेगा स्क्वायर और प्लस ओमेगा हो जाएगा ये, तो माइनस बत्तीस इंटू माइनस वन यानी बत्तीस दे देगा, डी ऑप्शन दे देगा, ठीक है। ये क्या दे देगा, डी ऑप्शन दे देगा ये। फिर समझ लीजिए, one plus omega square minus omega और minus omega minus two omega के पावर फाइव, और वन प्लस ओमेगा क्या देगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर देगा ये, तो माइनस टू ओमेगा स्क्वायर के पावर फाइव। आप इसको ओमेगा के पावर फाइव में थ्री से डिवाइड करेंगे क्या देगा, ओमेगा स्क्वायर देगा, यहाँ पे ओमेगा के पावर टेन हो जाएगा, आप थ्री से डिवाइड करेंगे क्या देगा, ओमेगा देगा ये। माइनस बत्तीस हमने कॉमन ले लिया यहाँ पे, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, माइनस वन देगा, माइनस यानी थर्टी टू हमारा आंसर दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन आएगा आप इसको ऐसे ही लगाना है, कोई भी क्वेश्चन आएगा बेटा आप इसको ऐसे ही लगाएंगे। ऐसे काफी सवाल दिए गए हैं। तो मैं ऐसा करता हूं कि आपको मजा आया होगा। तो जो भी आपके यार दोस्तों सभी के पास हमारा यह वीडियो, हमारा चैनल उनके पास शेयर करिए, फॉरवर्ड करिए, उनके पास पहुंचाइए। अपने हर दोस्त हैं, हर जो आपके जान पहचान वाले हैं, सभी के पास हमारा चैनल, हमारा वीडियो पहुंचाइए, ताकि उनको इस बात की समझ हो सके कि उनको किस तरीके से तैयारी करनी है NDA की। मैं क्यों इस बात को मैं कह रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे जो भी चीज़ें बताई जा रही हैं वो आपके NDA के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया जा रहा है। तो जिनको नहीं पता है आप उनको ऐसे वीडियो, ऐसे चैनल को उनके पास जरूर शेयर करें जिनको पीवाईक्यू के हिसाब से पढ़ाई करनी है, जिनको NDA में सफलता हासिल करनी है, जिनको आगे बढ़ना है, उनके पास ऐसे वीडियो, ऐसे चैनल को भेज करके आप उनकी सफलता में सहायता प्रदान कर सकते हैं, ठीक है बेटा। बाकी अगर आप नए हैं तो आप सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को आप जरूर दबाएं। अगर आप नोटिफिकेशन बेल को नहीं दबाएंगे तब तक बेटा आपको ऐसे ज़बरदस्त कंटेंट नहीं मिल पाएंगे, ठीक है बेटा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है, हम कुछ और इंपॉर्टेंट सेगमेंट की बात करेंगे जो कि आपके NDA के हिसाब से बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है बेटा। तो आज बस यहीं तक। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।